हलो दोस्तों गुड मॉर्णिंग दोस्तों आज की वीडियो में आप लोग को तर quierlay के द्वारा दी जाने वाली रेलिवे्अ के द्वार की जाने वाली ब्रॉइट रहा हूँ वह फैसिलेटी क्या है तो फैसिलेटी है जीम फैसिलेटी जी हां दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोग को रेलिवे के दोबारा प्रोवाइड की जाने वाली जीम किस परकार की होती है और उसमें कितने चार्ज लगते हैं और कौन-कौन से इसमें लोग जा स सकते हैं यह सब मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूं कि अधर आप लोग को इस सेक्षन में जो दिखाई दे रहा है जितना भी टूल्स आप लोग यह मसीन है आपको इधर पूरा खाली खाली दिखाई दे रहा होगा कोई नहीं है तो दोस्तों क्या है कि सभी के जाने के बाद यह वीडियो में शूट करना अच्छा समझा और सभी लोग आते हैं सुबह 6 बज़े के आसपास में सब कोई आ जाते हैं सुबह में और 8 पर तक याजीम चालू रहता है वैसे दोस्तों बहुत कम ही लोग इसमें इंट्रेस्ट रखते हैं और लगभग 5-10-10-10 के आसपास लोग यहां आते हैं ज्यादा संख्या नहीं रहता है मैं डेली देखता हूं तो कोई कोई किसी दिन आप सेंट रहता है कोई दो दिन दिन पर आता है कोई रेगुलर आता है कुछी लोग हैं जो इसमें रेगुलर आते हैं अब बात कर लेते हैं कि इसमें कितना चार्ज लगता है तो फीज क्या रहेगा इसमें? तो 200 रुपया अगर कैस देते हैं पर तेक महेँना, तो 200 रुपय देने पड़ेंगे। अगर वो लोग कैस नहीं देना पसंद करते हैं, एक आउन्स से कटवाना चाहते हैं, इसका मेंबर सी बन्के, अगर एकाउंट से कटवाना चाहते हैं तो 1.500 रुपया कोई नहीं देता है एकाउंट से नहीं कटवाता है लोग क्योंकि एक बार अगर एड हो गया तो बाद में अगर अच्छा नहीं लगा जीम करना बाद में अगर समय नहीं निकला तो भी पैसा यह कटते रहेगा जब पैसा जो है कैस इन हैंड दे दिया जाए तो 200 रुपे पर महीने मैं खुद देता हूं सुनिया कैसे जो है कैसे इन है जाए जाए यौगा कैसे आ जाए तो पर दीया है यह रहा दोस्तों रेलवे की जीम फेसलिटी यह वीडियो कैसा लगा आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और ज्यादा दिन नहीं हुआ है हमको सिर्फ एक महीना हुआ है एज्वाइन किये हुए